नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत थे दोस्वों आप शबी को बता दे कि आज की इस वीडियो में हम आपको आपके जुनकाल की बहुत बड़ी शचाईशे रूबरू कराने वाले हैं जो दोस्तों यो कहें। तो आपके जुणकाल की हम चिनता हैं। आज के इस वीडियो में खट्म करने वाले हैं। जो भी परिशानियां है दोस्तों वह यश में इस वीडियो को देखने के बाद आपका खत्म होना निसी थे बसरती दोस्तों आप शबीशे बस यही निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंद तक आप ध्यान से देखिएगा और ध्यान से हमारी बातों को श दोस्तों आप शुरू वो Elle दो ते कि आपका जो सुभा होता है आपका जो वैक्ति तो होता एज पिछले समीं जो आपके शाथ यह घटनाय हुए है और गया हुग है दोस्तों आपने पिछले शुमे में शी के श यूई बी भेद्भाव वहेर नहीं रखा ने रिख है आप नियुकूल में जो भी वक्ती हैं जिनके लिए भी किया है दोस्तु आपने बिल्कुल ही शच्चे दिल से उसे किया है सिद्धत के शाथ किया है कि कोई आपको कहने श्रक्ता कि इन में इन बातों में खोंट है जैंकर दोस्त और जब भी आपकी कोई कारी करते हैं भले हुआ उसके हिद के लिए हो कभी भी आप उसे एशास नहीं होने देती लेकिन लोग इसका गलत अर्थ निकाल देते हैं आपको भला बुरा कह देते हैं आपकी आपको शमयते ही नहीं है आपकी भावनों को ठेज पहुसाते हैं कभी आपकी भावनों का कदर वो लोग नहीं करते हैं जी हैं दोस्तों इसके साथी हम आप शिप्री को बता दें कि आपका जो सभाव होता है बहुत ही शांत सभाव के आप इंशान होते हैं प्रन्तु अगर आपको एक बार गुष्ट आ जाए तो दोस्तों फिर आपको शमालना भी मुकρι हो जाता है आपके क्रोध को कोई कंट्रॉल नहीं कर सकता यदि आप क्रोधित हो जाए यदि आप आविश्माज जाए तो आप वही करेंगे जो आपका मन करेगा जिस चीज़ को आप पशंद करते हैं आप वही चीज़ करेंगे इसमें दुसरे की दखलनांद अप बिलकुल भी पसंद नहीं करते हैं। आपूपने जोनकाल में अपने कारियों को अपने हिशाब करना पसंद करते हैं। कोई दबाव डाले..., कोई प्रेशर डाले, य tooling आपको बिलकुल भी पसंद नहीं होता। और इशी के इशाह थे हम आप शुबी को बता दे कि आपके अंदर बहुत शारी खाज गुन होते हैं और कुछ नकारतों भी गुन होते हैं और दोसों आपको उसका पता भी नहीं होता आप खुत नहीं जानते हैं कि आपके अंदर इतनी शारी अच्छी खुबियां है इतनी शार्य अच्छे गून है और दोस्तों यह सब बातों का पता आपको नहीं चल पाता जैसे कि दोस्तों हम आप शुभी को बता दें कि यदि आप किशी के उपर खुस हो जाएं तो दोस्तों उन पर आप अपना सब कुछ ने उच्छाबर कर देते हैं श्रब कुछ नपर लुटा देते हैं जैसे कि ले जाओ श्रब कुछ तुमारा है इस परकार दिल खुलकर आपके शुपर भरोशा करते हैं और इस परकार प्रशन होते हैं तो सब कुछ उनको लुटा देते हैं लेकिन जब आपको जरुद पढ़ता है तो वही लोग जिनके कि आपने अपने जुनकाल में शब कुछ किया हैए शब कुछ उन प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन दोस्तों आपको तकलीफ तब होती है, जब जिसके लिए आपने शब कुछ किया है, जान से ज़्यादा उस पर भरोशा किया है, और वहीं लोग आपके कारियों में रुकावट बन रहे हैं, वहीं लोग आपको नुक्षान पहुचा रहे हैं, तो दोस्तों आपको बुरा लगता है, कि पहले शब में जो वेक्ति मेरे शाब ताजिश के लिए हमने शब कुछ किया, और उसी ने आज हमको धुखा दिया है, तो यह से शमय में आपको धुख होता है, और आपकी भावनाओं को यह ठेश पहुचती है, लेकिन दोस्तों ह आपने अपने जुनकाल में किया है, और आभी भी करते आ रहे हैं, आप शुबी को बता दें कि आपकी जुनकाल में हमेशा परिशनिया चलते रहते हैं छाहpend रहती है, मानस्क प्रक्राइव हो घर के चिंटाएं हो या पिर भुषव की चिंटाएं, भुषव को लेकर आप कुभे आप पहुत ज्यादा सोचते हैं उतनी शारी फिलीज़न आपकी जुनकाल में लगतार चलती रहती हैं लेकिंगे दोस्वेश्क को बता देए जो घुबी आपके अंदर उन्चाथ अपड़ करें लेके ही ज़़क्त होने के बावसुद भी आप कभी भी पीछे नहीं हड़ते हैं आप लगातार शविश मेंश्याओं का डट कर सामना करते हैं शहाज के साथ अपने कारियों में लगे रहते हैं और दोसों इन्हीं की बदोनत आप निजुलकाल में हमेशा शफलता को छूते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं रहते ही दोस कोई अी चीजल कर ना करना हो दोसों आपके जुनकालमें आपको हर कार्यों में यह शंगर्ष करना पड़ता है तब ही जाकर आपको गया संथा होगा उन्ट मेंसान दोस्ता उल्टी है लेकिन ऊश्ब्स ने शंब्सक्र असलेिके नहीं मिलती मिलती ज़रू है लेकिन आपको मेहनत करना पड़ता है शंकर्ष करना पड़ता है जया दोसों क्या दोसों यह बाते हैं जो हम आपको बता रहें यह बाते हैं या फिर जूट है तो सच बाते हैं तो दोसों आप में कमेंट करके ज़रू बताईएगा अपने राय हमें कम किश्मत कब बदलेगा जियुनकाल में हमारे खुशी कब आएंगी हमारे वह सपने कब सचोंगे जिन के लिए हम और भी मेनद कर रहे हैं तो दोस्तों माप शिप को बता दें कि अब आपका वक्त आ गया है अब आपका किश्मत बदलने वाला है पर दोस्तों अब आपका होती बड़ी खुशकवरी मिलने वाली है जो कि दोस्तों आप शिप के जुनकाल को बदल देंगे तो दोस्तों इस महिने में गरहों की जो गोजर है आपके लिए शुब दिखाई दे रहे हैं और दोस्तों इनमें आपको कुछ विसेज बातों का ध्यान रखना होगा जो कि दोस्तों आपके लाप के कारियों में रुकावटें पेदार नहीं होने देंगे दोस्तों अपने उपर वालों को देखा तो लगता है कि कुछ भी नहीं है हमारे पाश अपने शे नीचे वालों को देखा तो लगता है कि बहुत कुछ है मेरे पाश जिन्दगी में जो मिला है उससे कभी भी नो हो उदाश क्योंकि भगवान ने हमारे लिए वही चुना है जो हमारे लिए हैं बहुत खाश तो दोस्तों और आपको यहां बात शच्ची लगी हो इन पर यकीन हुआ तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में जैश्री किष्णा राधी रादे दोस्तों बात करते हैं दोस्तों यह में तरक्की के नए रास्ते खुलने में भागया आपका शयोग कराया प्रसितिया अनुकूल है इसका भरपूर शदियों प्योग करें दोस्तों अचाना की किसी फिरी मित्री मुलाकात आपको खुसी देगी और दोस्तों किसी महत्पुर्म मद्दे पर शकारत्मक बात्चित भी यश्मय हो शक्ति है इसके प्राण दोस्तों यश्मय अगर आपके शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों कभी-कभी शक और कुरोद की वज़शे बेवज़ा किसी के साथ मद्वेद होने क की आशरका भी नग रही है दोस्तों यश्मय अपरी मनुवर्ती को शकारत्मक बना कर रखने की अफश्त आहोंगी को अपनी प्रजक्ट में प्रफलता के कारण उनके प्राई में अपना ध्यान को केद्रित करें अता या शुमें ध्यारी बना कर रखें इस गुप्राण दोस्तों या शुमें आपके लिए सिम्होंगी दोस्तों आपके अंदर बढ़ता अकिलापन अभी इस शुकिरेटी भी बढ़ रहा है जिसकी वज़ा से कोई महत्पुन न प्रिजी बहुष में नजराएगा दोस्तों बड़े निरले लेते शुमें जिस व्यक्ति पर आपको बहुत अधिक विश्वास है उस व्यक्ति के साथ चर्चा करके निरले लें यह आपके लिए बैतर होंगे इसकी प्राण दोस्तों याश्में आपके लिए उसे महोंगे दोस्तों याश्में अपने कारियों से शुमंदित जो है नितियों को दोबारा से विचार करके उस पर और अधिक शुदार लाने की पर्याश करें दोस्तों आपको अवशी सकात्मक परिडाम हाशिल होंगे अगर कोई पैतरिक शुमंदी ममला चल रहा है तो दोस्तों बहुत ही अच्छा और असानी से उन्हें आप हल कर सकते हैं इसको प्रांदी दोस्तों में माता पिदा या फिर किसी भी वरिष्ट व्यक्ति के अत्मस्रमान को ठेश नौ पहुंचाएं आप जो है अधित्तर काम घर में रहकर ही पूरा करें क्योंकि दोस्तों किसी भी परकार प्राइब में विशेश सयोग भी रहेगा आपके दोवरा लिए निरले या पिर दिये गए दान पूर्णी के वज़ए आपको मार्शिक समधान भी प्राप्त होगा इसको यह श्रमें आपके लिए यह समय होंगे किसी समाजिक संस्ता के शाथ शाहर्नीय काम करने शे आपक समय होगे आपको शफलता प्राप्त होगी शाथी दोस्तों कभी कभी गुश्या होने के वज़ए किसे के साथ समंध खराब हो शकते हैं जिसकी वज़ए आपकी कार्शमता भी प्रवाइद होंगी दोस्तों महत्पुन वस्तु को रखकर भूलने या फिर खो जाने के से प्रवार के लोगों से मिलने के आउश्वर आपको प्राप्त हो सकते हैं जिसके दोवारा आपको खुश्यों की प्राप्ति भी होंगी इसको प्राइद दोस्तों आपके लिए उसे होंगे यह में किसी महत्पुन प्रोजेक्ट पर पैसा लगाना बहुश में बहुत करने की जुरत होंगी दोस्तों यह में घर के रक रकाव अतवा बदलाव शमंदी भी योजनाई बनेंगी इसको प्राइद दोस्तों यह में मार्केटिंग वा फिर मेडिया से शमंदीत कारियों में अधिक्ष ध्यान दें यह में अगर कुछ नया करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों उशे उससे समदी दोजनाई बनाने की और किर्यानवित करने का उचित समय होगा दोस्तों यह में ऑपिश में अस्थान परिवर्तन की शाभावना भी बन रही है इसको प्राइद दोस्तों यह में अपने वाइवार को आप समय उत्मारा कर रखें यह आपके दोस तराव और डिप्रेशन की स्थिती से बचने के लिए मेडिरेशन तथा योगा का आप शहराले तथा अपना इम्यून सिस्टम को रखने की कोशिच करें तो आपको बिता दें कि यश्च में आपको कौन से उपायव को करना चाहिए दोस्तों इस महिने में आप हमेशा लक्ष को लाइक करना ना भूले धन्यवाद आपका शमय शुब रहे